नरेंदर मोदी का पी-म के तौर पर तीसरा कारेकाल शुरू हो गया है और उन्होंने 72 मंत्रियों के साथ रविवार को शबत लिए लेकिन इस समारों के बास ही निचरचा तेज है के मंत्री परिशत में एक भी मुस्लिम सदस्य को जगा नहीं मिली है अठारवी लोगसवा के लिए हुए चुणाओं में बीजेपी से किसी मुस्लिम सदस्य को जीत भी नहीं मिली थी लेकिन सरकार में गड़बंदन सहीयोग्यों की और से भी किसी मुस्लिम नीता कपरस्ताब नहीं आया है मोदी सरकार के ही पहले कारेकाल में मुकतार अबास नखवी मंतरी थे और उन्हें अलप संधियत कल्यार मंतराई की जिम्मदारी मिली थी फिर उन्होंने 2022 में इस्तिपा दे दिया था और सिम्रिती रानी को ये जिम्मदारी मिली थी हरदीप सिंग पूरी और रवनीत सिंग बिटू हैं जो सिख समुदाई से आते हैं इसके लावर रामदा सुठावले और किरन रिजी जू बोध धरम के अनुयाई हैं वही केरल से आने वाले जॉर्ज कूरियन इसाई समुदाई के हैं बतावे कि इन मंत्रियों में से रमनीर सिंग बिटू किसी भी सदन के सदस्तिय हैं नहीं हैं वो लोग सबाद चुनाओं में हार गए थी वही जॉर्ज कूरियन ने तो चुनाओं ही नहीं लड़ा माना जा रहा है कि पार्टी उन्हें अब राजसभा के रास्ते सिलसत भीजेगी वो केरल में बीजबी के महा सच आम तोर पर कोई ना कोई मुस्लिम समुदाई का नेता मंत्री बनता रहा है ऐसे में इस बार कि मंत्री परिश्रत पर सवाल उठाई जा रहे हैं यही नहीं उमर अब्दुल्णा ने तो यह तक कह दिया था कि यह मुस्लिम मुक्त NDA सरका है गड़त लबे कि इस बार लोकसभा में अलग अलग पार्टियों से कुल 24 मुस्लिम सांसर चुन कर पहुंचे हैं इन में से तीन असद दिन अवेसे की पार्टी AIMIN से ही है Bureau Report, SG News